नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य वसुधा हार्दिक अभिनंदन करती हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिथुन लगन वाले जातकों के लिए कैसा रहेगा मार्च 2022 का ये महीना, कौन-कौन से व्रत पर्व और त्योहार होंगे और क्या रहेगी ग्रह गोचर की स्थिति, सभी कुछ जानेंगे आज के इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले यदि आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, बस आते हैं वीडियो देखते हैं और चले जाते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, साथ में बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिए ताकि सभी महत्वपूर्ण वीडियो आपको समय से मिल सके। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ, बात करते हैं टॉपिक पे कौन-कौन से व्रत पर्व और त्योहार इस सब महीने आने वाले हैं। सबसे पहले 1 मार्च को महाशिवरात्रि रहेगी। जी हाँ, इस दिन शिव जी की आराधना, आराधना की जाएगी, अर्चना की जाएगी और बहुत सारे ऐसे उपाय जो हम शिवरात्रि के दिन करके बहुत सारे दुखों से मुक्ति पा सकते हैं वो भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। 3 मार्च को फागुन मास शुक्ल पक्ष आरंभ हो जाएगा। 10 मार्च को जो लोग मासिक दुर्गाष्टमी रखते हैं वो व्रत कर सकते हैं। साथ ही साथ इसी दिन होली के 8 दिन पहले शुरू होने वाले होलाष्टक भी आरंभ हो जाएंगे, जिसमें किसी भी प्रकार के शुभ कार्यों को करना वर्जित माना जाता है। 17 मार्च को होलिका दहन रहेगा तथा 18 मार्च को होलिका जिस रंग वाली होगी जिसे हम दुल्हंडी कहते हैं। 25 मार्च को शीतला अष्टमी यानी कि बासोड़े की पूजा की जाएगी। उसके बाद में अब बात कर लेते हैं ग्रह गोचर की। तो इस सब माह में जो जो त्योहार पड़ने वाले हैं उनका हमने विवेचन किया, कौन-कौन से ग्रह अपना राशि परिवर्तन करेंगे अब वो जानते हैं। सूर्य 15 मार्च 2022 को कुंभ राशि से निकलकर मीन राशि में एंटर करेंगे। साथ ही बुध देव जो माह की शुरुआत में अभी तक हैं मकर राशि में, 6 मार्च को कुंभ राशि में और उसके बाद 24 मार्च को मीन राशि में जाएंगे और हो जाएंगे नीच के। शुक्र यानी कि मकर राशि के अंदर ही पूरे महीने शुक्र का गोचर रहने वाला है। राशि परिवर्तन कब करेंगे? 31 मार्च यानी कि एंड ऑफ द मंथ, और एंटर करेंगे कुंभ राशि में सुबह आज आठ बजकर उनतालीस मिनट पर। ये तो है ग्रह गोचर की स्थिति और त्योहारों का विवेचन। आइए अब चलते हैं कैसा रहेगा आपका भाग्यफल इस महीने। सबसे पहले अगर हम बात करें मिथुन लगन वाले जातकों के बारे में, तो दोस्तों आपके लगन के स्वामी माह की शुरुआत में अष्टम भाव में रहेंगे। तो जिन लोगों को गले से जुड़ी संबंध परेशानियां हैं, आपको सांस से जुड़ी हुई परेशानियां हैं या किसी प्रकार का अस्थमा का रोग है, तो उन लोगों को ये टाइम पीरियड बहुत ही ध्यान से रखना है, क्योंकि आपके लगन के स्वामी और साथ ही साथ वायु कारक ग्रह शनिदेव दोनों ही अष्टम में विराजमान हैं और अष्टम भाव हम मृत्यु का भाव मानते हैं। लग्नेश का अष्टम में जाना और साथ में अष्टमेश का स्वराशि में होना, दोनों ही आपकी हेल्थ को लेकर सतर्कता बरतने की तरफ आप प्रदर्शित करते हैं। साथ ही साथ जिन लोगों को किसी प्रकार की स्किन एलर्जी है उनको भी ध्यान देने की आवश्यकता है। लेकिन 6 तारीख को यहां से आपके लग्नेश राशि परिवर्तन करेंगे और आएंगे आपके भाग्य भाव में। कहानी शुरू होती है अब, यानी कि अब 6 तारीख से लेकर 24 तारीख तक का जो टाइम पीरियड रहेगा आपके लग्नेश का नवम भाव में होना होगा। तो इस टाइम पीरियड में आपके द्वारा की हुई मेहनत के आपको पूर्ण फल मिलेंगे। जो लोग कपड़े का काम, खाने पीने का काम, साज सजावट का काम और साथ ही साथ किसी प्रकार की कंप्यूटेशन का या किसी प्रकार की रिसर्च करते हैं, गहन चिंतन का कारक भी बुध को माना जाता है। तो वो यहाँ पर अगर हम देखें तो बुध देव के लिए वो ये सारी जो चीजें हैं, अगर आप इनसे जुड़ा हुआ कोई भी काम करते हैं तो 5 तारीख से लेकर 24 तारीख तक का टाइम आपके लिए बहुत अप्रोप्रिएट रहने वाला है। आपके दूसरे घर की बात कर लेते हैं, आपके धन संचय की, आपके कुटुंब के भाव के स्वामी जो चलायमान रहेंगे, यानी कि चंद्रमा तो समय समय पर राशि परिवर्तन करते रहेंगे, जिसकी वीडियो आप चैनल पर देख सकते हैं। तीसरे घर यानी कि आपके बल, पराक्रम, भाई, सगे संबंधियों का घर, आपकी यात्राओं का घर, जिसके मालिक सूर्यदेव माने जाते हैं और सूर्यदेव गोचर करेंगे शुरुआत के 15 दिन में आपके नवम भाव यानी कि आपके भाग्य भाव में। तो अगर आपका भाइयों से कोई डिस्प्यूट चल रहा है तो पिता आपको सपोर्ट करेंगे, आपके पिता का आपकी तरफ झुकाव रहेगा। साथ ही साथ तीसरे घर के मालिक का पंचम नवम भाव के अंदर विराजमान होना, यानी कि अगर आपने अपने पिता का कोई कार्यभार संभाला है या फिर आप अपना कोई पैतृक कार्य करते हैं तो उसमें भी आपको इस समय प्रॉफिट मिलने की संभावना है, वो भी अच्छा चलेगा। सूर्यदेव 15 तारीख के बाद राशि परिवर्तन करेंगे और आएंगे आपके कर्म भाव में, वो भी आपके लिए बहुत लाभकारी सिद्ध होगा। अब बात कर लेते हैं आप लोगों के चतुर्थ भाव के। तो जैसा हमने बताया कि जो आपके लगन के स्वामी हैं बुध देव, वही आपके सुख के स्थान के स्वामी भी हैं। तो शुरुआत के 5 दिनों में थोड़ी सी सुखों में कमी रहेगी। माता की हेल्थ खराब हो सकती है क्योंकि आपकी माता का कारक चतुर्थ स्थान का मालिक भी अष्टम में विराजमान है, तो माता की हेल्थ का बहुत अधिक ध्यान रखने की आवश्यकता है। साथ ही उनको अगर चेस्ट से जुड़ी हुई कोई भी प्रॉब्लम है तो थोड़ा ध्यान ज्यादा दीजिएगा, बातों को इग्नोर मत कीजिएगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि 5 तारीख के बाद जैसे ही राशि परिवर्तन करेंगे चीजें संभलती हुई दिखाई देंगी।
आपके पंचम के स्वामी, जी हाँ, आपके पंचम के स्वामी शुक्रदेव माने जाते हैं और जो अभी गोचर कर रहे हैं अष्टम भाव में। तो थोड़ा सा अगर मैं कहूँ कि प्रेम संबंधों में थोड़ी कमी आएगी, शिक्षा में मन कम लगेगा और जॉब चेंज करना चाहते हैं तो अभी बिल्कुल ना करें, क्योंकि ये टाइम पीरियड आपके लिए अप्रोप्रिएट नहीं रहेगा, क्योंकि पूरे माह आपके पंचम का स्वामी अष्टम में ही विराजमान रहने वाला है। आपके छठे घर के मालिक यानी कि मंगल देव विराजमान है अष्टम भाव के अंदर। हाँ, यहां से आपको अष्टम का मांगलिक बनाता है। साथ ही साथ अगर आपको इस टाइम पीरियड में ब्लड से जुड़ा हुआ कोई इन्फेक्शन है तो उसका ध्यान देने की बहुत अधिक आवश्यकता है। लेकिन विपरीत राजयोग भी बनाएगा। छठे का स्वामी अष्टम भाव के अंदर जाके बैठ रहा है। जहां आपको लगेगा कि ये काम अब बिल्कुल ही नहीं होना है, वहां से आपके कार्य आरंभ होने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि ये एक विपरीत राजयोग भी है। अब बात कर लेते हैं आपके सप्तम भाव यानी कि देवगुरु बृहस्पति की स्थिति के बारे में। तो सप्तम का मालिक आपके जीवन साथी का, आपके पार्टनरशिप का, आपके गुप्तांग का, आपकी डेली इनकम का मालिक जाके बैठा है आपके नवम भाव के अंदर। तो आपको सहयोग पूरा मिलेगा, भाग्य में उन्नति होगी, वैवाहिक संबंध अच्छे चलेंगे, पार्टनरशिप डील बहुत अच्छी रहेगी, डेली की इनकम बढ़ती हुई दिखाई देगी। तो ओवरऑल अप्रैल तक का ये टाइम पीरियड आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। मैं मार्च के बाद अप्रैल इसलिए ले रही हूँ क्योंकि देवगुरु बृहस्पति अप्रैल में राशि परिवर्तन करेंगे और फिर यहाँ से इन सभी चीजों को लेकर थोड़ा सा बदलाव आपके जीवन में आएगा। अष्टम की बात करें तो अष्टम के मालिक शनिदेव आपके अष्टम भाव में ही विराजमान है। तो आपको क्या देंगे? आपको इस समय में हायर स्टडी की तरफ लेकर जाएंगे, आपको मेडिटेशन की तरफ लेकर जाएंगे, क्योंकि शनि जो है वो एकांतवादी ग्रह है, उनको एकांत पसंद है। तो यहाँ पर स्वराशि के शनि का स्थापित होना अष्टम भाव के अंदर कहीं ना कहीं आपको गुण गहन की तरफ लेकर जाएंगे और साथ ही साथ शनिदेव यहां से बैठकर सीधा तीन घरों को एक्टिवेट करेंगे, आपके पंचम भाव को, आपके दूसरे भाव को, और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो शनिदेव का इस टाइम पीरियड के अंदर यहां बैठकर आपके धन संचय पर भी थोड़ी सी देख रेख रहेगी। अगर आपकी कोई पैतृक संपत्ति है या फिर कोई ऐसा आपका जिसे कहते हैं प्रॉपर्टी पड़ी थी तो उसके भी इस समय निकलने के चांसेस बनते हैं, जिसको आपने बिल्कुल सोचा था कि वहां से हमें कुछ भी मिलने वाला नहीं है। अब बात करते हैं आप लोगों के लिए ओवरऑल ये टाइम पीरियड कैसा रहेगा। तो दोस्तों मार्च का महीना अगर हम देखें तो हमने सभी नौ के नौ ग्रहों की विवेचना से आपको बताया कि कब ग्रह चेंज होंगे। हाँ, बारहवें घर के अंदर राहु है तो आपको हवाई यात्राएं इस समय में ये करवा सकता है और एक्टिव भी करेगा साथ साथ आपके चौथे, छठे और अष्टम भाव को। तो राहु का ये गोचर आपके सबसे बड़ी बात आपके प्रतिद्वंदी और आपके कॉम्पिटिटर्स को या फिर आपके दुश्मनों को आपके ऊपर हावी नहीं होने देगा। ओवरऑल मिथुन राशि के लिए टाइम पीरियड बहुत अच्छा है, आवश्यकता है तो सिर्फ और सिर्फ अपने इम्यून को ध्यान देने की, उसमें भी चार पाँच मार्च से छः मार्च से लेकर 24 मार्च तक का टाइम बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन 1 मार्च से 5 मार्च और चौबीस पच्चीस मार्च से लेकर 24 मार्च से लेकर 31 मार्च तक आपको थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि एक बार लग्नेश अष्टम में है और दूसरी बार लग्नेश नीच के हो जाएंगे। तो थोड़ा सा ध्यान रखिए, सतर्कता बरतिए और ये टिप्स जरूर अपनाइए। गणेश जी को लड्डू का भोग लगाना है, गाय को हरा चारा अवश्य देना है और अगर कुछ भी नहीं कर सकते तो एक ग्रीन कलर का हैंकरचीफ अपने साथ रखिए। वो भी कब तक रखेंगे? सिर्फ 24 तारीख तक। 24 तारीख के बाद में आपने उसको नहीं रखना है। ओवरऑल आपका महीना, ये आपका जो राशिफल है, ये हमने विवेचना की, अच्छा रहे। भगवान भोलेनाथ आपके लिए कृपा बरसाएं और मास की शुरुआत आपके लिए बहुत ही अच्छी आए, इसी मनोकामना के साथ आज यही विदा लेती हूँ। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात करूंगी, तब तक के लिए जय माता दी।